नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 200 यूनिट तक बिजली माफ करेगी सरकार। झारखंड में चुनावी साल में चंपाई सोरेन की सरकार बड़े ऐलानों की तैयारियों में जुट गई है। सीएम चंपाई सोरेन ने रविवार को कहा है कि उनकी गठबंधन सरकार मुफ्त बिजली कोटा बढ़ाकर 200 यूनिट करने पर विचार कर रही है। यही नहीं, राज्य सरकार दो लाख रुपए तक कृषि कर्ज को माफ करने पर भी विचार कर रही है। सीएम ने बेरोजगार युवाओं को कारोबार शुरू करने के लिए कर्ज देने की सरकार की प्रतिबद्धता का भी जिक्र किया है। वहीं सीएम चंपाई सोरेन ने कहा है कि हमने पहले भी किसानों के पचास हजार रुपये का कर्ज माफ किया है, इसे बढ़ाकर दो लाख रुपए करने की योजना बना रहे हैं। इसी तरह 125 यूनिट मुफ्त बिजली के मौजूदा आधार को बढ़ाकर 200 यूनिट किया जाएगा। सीएम विकास परियोजनाओं के उद्घाटन एवं आधारशिला रखने के लिए जमशेदपुर के गांधी मैदान में आयोजित एक सभा को संबोधित कर रहे थे। वहीं सीएम चंपाई सोरेन ने बेरोजगार युवाओं के लिए बड़ी घोषणा की है। पैंसठ हजार पारा शिक्षक और सभी अनुबंध कर्मियों को ईपीएफ से जोड़ने के लिए कमेटी गठित। राज्य सरकार पैंसठ हजार पारा शिक्षकों सहित विभिन्न विभागों के तमाम अनुबंध कर्मियों को ईपीएफ का लाभ देने पर विचार कर रही है। वित्त विभाग ने सभी विभागों के लिए एक उच्च स्तरीय कमेटी गठित की है। कमेटी की अनुशंसा के आधार पर इस संबंध में निर्णय लिया जाएगा। वित्त विभाग ने इसकी जानकारी झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद को दी है। इससे पहले परिषद ने समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत पारा शिक्षकों के अलावा बीआरपी, सीआरपी तथा परिषद के अधीन कार्यरत अन्य अनुबंध कर्मियों को ईपीएफ का लाभ देने के लिए प्रस्ताव मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली राज्य कार्यकारिणी समिति को दिया था। इस पर राज्य कार्यकारिणी समिति ने वित्त विभाग के प्रधान सचिव को रिपोर्ट देने को कहा था कि पारा शिक्षकों आदि को ईपीएफ का लाभ दिया जा सकता है या नहीं। दसवीं और बारहवीं बोर्ड के मेधावी स्टूडेंट और गुरु हुए सम्मानित। प्रतिभा सम्मान समारोह 2024 का आयोजन रविवार को गुरु नानक स्कूल सभागार में किया गया। इसमें सीबीएसई, आईसीएसई और Jharkhand academic council jac board के दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के टॉपरों को सम्मानित किया गया। सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड में 90 प्रतिशत या उससे अधिक अंक लाने वाले और जैक बोर्ड में 80 फीसदी से अधिक अंक पाने वाले लगभग 1650 विद्यार्थियों को सम्मानित किया गया। वहीं इस मौके पर विभिन्न स्कूलों के सत्रह प्राचार्यों को गुरु सम्मान से सम्मानित किया गया। बता दें, बतौर मुख्य अतिथि शिरकत कर रहे केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ ने कार्यक्रम को संबोधित किया। उन्होंने होनहार विद्यार्थियों का हौसला बढ़ाया और उन्हें नशे से दूर रहने की सलाह दी है। कहा है कि समाज में नशा का प्रकोप घर कर रहा है। नशा परिवार, समाज, शरीर सबको बर्बाद करता है। नशे का कारोबार समाज तोड़ने और युवाओं को भविष्य अंधकारमय करने का गंदा खेल है, इससे बचना जरूरी है।
जनजातीय सिनेमा के निर्माता निर्देशकों को वित्तीय मदद करेगी Jharkhand सरकार। सिने अवार्ड समारोह में बतौर मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि राज्य में जनजातीय सिनेमा उद्योग समृद्ध व विकसित हो रहा है। निर्माता निर्देशक समाज के ज्वलंत मुद्दों पर अच्छी फिल्में बना रहे हैं। राज्य सरकार राज्य के सभी जनजातीय सिनेमा के निर्माता निर्देशकों को वित्तीय सहयोग प्रदान करेगी। निर्माता निर्देशक फिल्म का बजट तैयार करे, सरकार वित्तीय सहायता उपलब्ध करेगी। उन्होंने कहा है कि झामुमो के नेतृत्व में चल रही सरकार यहाँ की सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक व शैक्षणिक स्थिति को मजबूत करने की दिशा में काम कर रही है। कई जन कल्याणकारी योजनाएं चलाई जा रही है। उन्होंने कहा है कि निर्माता निर्देशक व फिल्म निर्माण से जुड़े लोग पोटो हो के नाम से संस्था बनाकर एक छत के नीचे काम करें, ताकि सरकार को भी फिल्म निर्माण से जुड़े लोगों की पहचान करने में सुविधा हो। जल जीवन मिशन में चौंसठ सौ इकतीस करोड़ खर्च पर उनतीस लाख घरों तक नहीं पहुंचा पानी। जल जीवन मिशन के तहत Jharkhand के ग्रामीण इलाकों में चल रही हर घर नल जल योजना पर केंद्र और राज्य सरकार की ओर से अब तक चौंसठ सौ इकतीस करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। इसके बावजूद Jharkhand में उपलब्धि चौवन प्रतिशत ही है। पाँच वर्षों के दौरान केंद्र सरकार की ओर से इस योजना पर इकतीस सौ चालीस करोड़ व राज्य सरकार की ओर से बत्तीस सौ इक्यानवे करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। यह योजना वर्ष 2019 में शुरू हुई थी। दिसंबर 24 तक इस योजना के तहत राज्य के ग्रामीण इलाकों में बासठ पॉइंट तीन एक लाख घरों तक नल से जल पहुंचाना है, लेकिन अब तक सिर्फ तैंतीस पॉइंट चार एक लाख घरों तक शुद्ध पेयजल पहुंचाया जा सका है। शेष सात माह में इस योजना के तहत बचे हुए लगभग उनतीस लाख घरों तक पाइपलाइन से पानी पहुंचाना है। राज्य के लगभग छियालीस प्रतिशत घरों में रहने वाले लोग अब भी प्राकृतिक जल स्रोत पर निर्भर हैं। 20 जून से Amitabh Chaudhary Ranchi women's football league. Ranchi में पहली बार 20 जून से महिला फुटबॉल लीग का आयोजन किया जा रहा है। उसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। छोटा नागपुर एथलेटिक्स एसोसिएशन के तत्वाधान में आयोजित लीग स्वर्गीय अमिताभ चौधरी के नाम से जाना जाएगा। रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में सीएए के महासचिव आसिफ नईम और स्वर्गीय अमिताभ चौधरी के पुत्र अभिषेक चौधरी ने यह जानकारी दी है। अभिषेक चौधरी ने कहा है कि लीग से नई प्रतिभाएं निकलेंगी। लीग में पहली बार उभरती खिलाड़ियों को खेलने का मौका मिलेगा। उन्होंने बताया है कि लीग कराने का मकसद दूर दराज के खिलाड़ियों को सही मंच दिलाना है। सीएए के महासचिव आसिफ नईम ने कहा है कि लीग में उन्नीस टीमें हिस्सा ले रही हैं। इन्हें तीन ग्रुप में बांटा जाएगा। वहीं प्रतियोगिता के सभी मैच लीग सह नॉक आउट आधार पर खेल गांव के प्रैक्टिस व स्टेडियम ग्राउंड में खेले जाएंगे।
विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी आजसू। आजसू पार्टी की केंद्रीय समिति की रविवार को हुई बैठक में पूरा जोर आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर रहा। इसे लेकर पार्टी के कई कार्यक्रम भी तय हुए हैं। बैठक में लोकसभा चुनाव में पार्टी के प्रदर्शन पर भी चर्चा हुई है तथा इसकी समीक्षा पर जोर दिया गया। कांके रिंग रोड स्थित सुनैना बैंक्वेट हॉल में हुए इस बैठक को संबोधित करते हुए पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो ने पार्टी नेताओं से कहा है कि विधानसभा चुनाव की तैयारियों के लिए समय काफ़ी कम है। जनता के बीच अपनी मौजूदगी को रिश्ते में बदलना है। लोकसभा चुनाव के नतीजे पर कहा है कि गिरिडीह की जीत साधारण जीत नहीं है। उन्होंने लोकसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करने के लिए राज्य भर के कार्यकर्ताओं और मतदाताओं के प्रति आभार प्रकट किया है। एचईसी श्रमिक संघ तीनों प्लांट में करेगा टूल डाउन। एचईसी श्रमिक संघ, एचईसी लिमिटेड श्रमिक कर्मचारी यूनियन, हटिया कामगार यूनियन, हटिया लोकमंच यूनियन और जनता मजदूर यूनियन 17 जून से तीनों प्लांट में टूल डाउन करने की तैयारी में है। उनका कहना है कि मांगे पूरी होने तक टूल डाउन जारी रहेगा। रविवार को एचईसी मजदूर संघ ने बैठक की है। बैठक में संघ के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता शामिल हुए हैं। बैठक की अध्यक्षता सुनील कुमार पांडे ने की। मजदूर संघ के महामंत्री रमाशंकर प्रसाद ने कहा कि संघ एचईसी की समस्याओं के निदान को लेकर लगातार प्रयासरत है। बहुत जल्द ही अच्छा होगा, इसका शुभ संकेत मिला है। बता दें, भारतीय मजदूर संघ के केंद्रीय पदाधिकारी इस विषय को लेकर संवेदनशील हैं। बैठक की अध्यक्षता कर रहे सुनील पांडे ने कहा है कि सभी एचईसी की स्थिति बहुत ही दयनीय है। ऐसे विषम परिस्थिति में हम सभी को धैर्य और संयम से काम लेना होगा। यूपीएससी प्रारंभिक परीक्षा कड़ी सुरक्षा के बीच संपन्न। रविवार को भारत के सबसे प्रतिष्ठित सिविल सेवा यूपीएससी प्रारंभिक परीक्षा 2024 का आयोजन हुआ है, जिसमें रांची शहर में कुल 50 परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। शहर में बाईस हज़ार नौ सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा केंद्र निर्धारित किए गए थे, जिसमें से बारह हज़ार सैंतीस अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए हैं। परीक्षा दो चरणों में आयोजित की गई थी। सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक सामान्य अध्ययन पेपर वन हुआ, जबकि दोपहर अढ़ाई बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक सी सेट पेपर टू का आयोजन हुआ है। परीक्षा के दौरान कड़ी सुरक्षा व्यवस्था का प्रतिबंध किया गया था। प्रत्येक परीक्षा केंद्र के एंट्री पॉइंट पर दो महिला तथा तीन पुरुष समेत कुल पाँच सुरक्षा कर्मियों को तैनात किया गया था। सहायक शिक्षकों का काउंसलिंग एक अगस्त को 22 से आवेदन। राज्य सरकार ने प्राथमिक विद्यालय में सहायक शिक्षक के रिक्त रह गए पदों पर नियुक्ति के लिए काउंसलिंग करने का निर्देश दिया है। साथ ही काउंसलिंग से संबंधित रूपरेखा व समय सारणी भी निर्धारित कर दी गई है। इसके अनुसार इंटर स्तरीय कोटिवार तथा स्नातक स्तरीय कोटिवार व विषयवार के अंतिम काउंसलिंग के बाद रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए 20 जून को विज्ञापन का प्रकाशन किया जाएगा।
22 जून से लेकर 27 जुलाई तक अभ्यर्थियों से आवेदन प्राप्त किए जाएंगे। वहीं प्राप्त आवेदनों की स्क्रूटनी 23 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक की जाएगी। काउंसलिंग 1 अगस्त को होगी तथा 7 अगस्त को अंतिम चयन सूची का प्रकाशन किया जाएगा। इस संबंध में Jharkhand हाईकोर्ट द्वारा अपील याचिका एवं अन्य संबद्ध व सदृश मामलों में पारित आदेश के आलोक में उक्त निर्देश दिया गया है। Jharkhand में 25 से उनचास साल की महिलाओं को विशेष सौगात मुख्यमंत्री। मानगो गांधी मैदान में रविवार को मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने 221 करोड़ रुपए की राशि का शिलान्यास सह परिसंपत्ति वितरण समारोह को संबोधित करते हुए कहा है कि Jharkhand की जनता की चिंता करने के लिए महागठबंधन की सरकार है। उन्होंने कहा है कि चार माह में Jharkhand सरकार हर घर तक पहुंचेगी, हर घर का दरवाजा खटखटाकर हाल पूछेगी। समारोह के दौरान मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा कि Jharkhand सरकार राज्य की 25 से उनचास वर्ष आयु की बहन माताओं को जल्द सौगात देगी। उनके खाते में एक मुश्त रकम भेजी जाएगी। वहीं Cm champai Soren ने कहा है कि हर किसी को 200 यूनिट बिजली मुफ्त देगी। स्थानीय कंपनी में पचासी प्रतिशत नौकरियां आदिवासी मूलवासियों को देनी होगी। सरकार युवाओं को रोजगार के लिए 25 लाख रुपए का लोन प्रदान करेगी, जिसमें 40 प्रतिशत की सब्सिडी होगी। सिमडेगा से 155 केजी गांजा के साथ चार गिरफ्तार। सिमडेगा में गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने अंतर्राज्यीय गांजा तस्कर गिरोह के चार लोगों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। गिरफ्तार किए गए लोगों के पास से लगभग 155 केजी गांजा बरामद किया गया। साथ ही उन लोगों के पास से एक सफेद रंग के स्कॉर्पियो को भी जब्त कर लिया गया है। जानकारी के मुताबिक एसपी सौरभ कुमार को गांजा तस्करी के बारे में गुप्त सूचना मिली थी। सिमडेगा पुलिस अधीक्षक के निर्देश पर एसडीपीओ पवन कुमार के नेतृत्व में छापेमारी दल का गठन किया गया था। रांची के पहाड़ी मंदिर की दान पेटी से निकले डॉलर समेत छह लाख रुपए। रांची स्थित पहाड़ी मंदिर का दान पेटी रविवार को खोला गया। इसके बाद मंदिर के सचिव राकेश सिन्हा एवं राजेश साहू, बादल सिंह के नेतृत्व में इसकी गिनती की प्रक्रिया शुरू की गई। इस दौरान पूरी प्रक्रिया की वीडियोग्राफी भी की गई है। जब पेटी में जमा नकदी गिनती की गई तो डॉलर एवं दिनार समेत छः लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ इकतीस रुपये निकला है। हालांकि गिनती के दौरान कुछ रुपए खराब हो पड़े थे, जिसे आरबीआई से बात कर एक्सचेंज करने की सहमति बनी है। चतरा में पिस्टल की नोक पर महिला से दुष्कर्म के आरोपी को जेल। Jharkhand की चतरा पुलिस ने उधार नहीं चुकाने पर पिस्टल की नोक पर महिला से दुष्कर्म करने के आरोपी को गिरफ्तार कर रविवार को जेल भेज दिया है। गिरफ्तार आरोपी बलजीत यादव राजपुर थाना क्षेत्र के गड़िया गांव का रहने वाला है। उस पर गांव के ही एक महिला ने उधार नहीं चुकाने पर दुष्कर्म करने का आरोप लगाया था। पीड़िता ने महिला थाना में आवेदन देकर उसके खिलाफ मामला दर्ज कराया था। इस संबंध में महिला थाना कांड संख्या नौ बाई दो हज़ार चौबीस के तहत मामला दर्ज किया गया। एसडीपीओ संदीप कुमार सुमन ने दल बल के साथ शनिवार की शाम गाड़िया गांव पहुंचकर आरोपी को गिरफ्तार किया है।
कल्पना सोरेन की जीत के बाद भी नहीं होगा नेतृत्व परिवर्तन। विधानसभा चुनाव में अब ज़्यादा समय नहीं बचा है। संभव है नवंबर में चुनाव हो जाए और इसके लिए चुनावी प्रक्रिया पहले से ही शुरू हो जाएगी। इसलिए मुझे नहीं लगता है कि इन हालात में झारखंड में नेतृत्व परिवर्तन होगा। चंपाई सोरेन सरकार का नेतृत्व कर रहे हैं और सभी उन्हें सहयोग भी कर रहे हैं। कल्पना सोरेन चुनाव जीत कर आई हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि नेतृत्व परिवर्तन होगा। उक्त बातें झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है। वहीं डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि इस बार का चुनाव किसी खास व्यक्ति के नेतृत्व में नहीं लड़ा जाएगा, बल्कि हम झामुमो के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे। इसकी वजह यह है कि प्रदेश में हमारा गठबंधन और झामुमो एक बड़ी पार्टी है, सब साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे और निश्चित तौर पर हमें सफलता मिलेगी। धन्यवाद।